अभी और कितना मरोगे, कितने जलील होगे, कितने कमीने आदमी हो, कितने बेशरम आदमी हो कि पूरा समाज मार दिया और इकट्ठा होने का सोच नहीं रहे और इकट्ठा होने का कहीं।
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
बाहर के जितने लोग हैं वो अभी भी बड़े मायूस हैं, परेशान हैं, चेहरे उनके लटके पड़े हैं। दावत खा रहे थे शादी की, मगर शादी की दावत में भी वो राजनीतिक बातें कर रहे थे और बार-बार पूछ रहे थे जी कि समण संघ का राजनीति क्या है, समण संघ का क्या होगा, समण संघ का राजनीतिक दर्शन क्या है, कैसे देखते हैं समण संघ। तो मैंने उनको बताया कि भाई दो बातें समण संघ बोलता है शुरू से ही, सारे लोग इकट्ठे होके आए और कागज लेके आए, यानी बैलेट पेपर लेके आए। तो वो पूछते हैं कि कागज लाने का मतलब आप ईवीएम का विरोध करते हैं। हमने कहा हम विरोध किसी का नहीं करते, हम ये कहते हैं कि कागज लेके आइए, कागज का बैलेट पेपर लेके आइए। अगर आप राजनीतिक पार्टी हैं, सिर्फ दो बातें हम बोलते हैं। तो उन्होंने कहा जी दो बातों से तो क्लियर नहीं होता, आप कुछ और भी बताइए। तो राजनीति के बारे में हमारे पास बताने के लिए इससे ज्यादा कुछ है नहीं, मगर कुछ लोग जो वहां स्पोक थे उन्होंने कहा कि हमें लोगों को जवाब देने के लिए बातें नहीं है, हम उनको क्या जवाब दें, क्योंकि वो हमसे पूछते हैं। तो कुछ बातें जनरलाइज करके जो जनरल होती हैं, सामान्य होती हैं, वो बतानी चाहिए ताकि हम उनको जवाब दे सकें। तो वो जनरल बातें सभी जानते हैं, मैं उनको यहाँ दोहरा देता हूँ ताकि वो एक गंठ लग जाए, गांठ बन जाए, ग्रंथ में बन जाए। दरअसल जितने भी समण लोग जो चुनाव में हारे हैं या हारने की स्थिति में हैं या हारे जैसे हैं या जो सत्ता में नहीं आ पाए, वो अमूमन पूरी दुनिया में या कहें भारत में जितने भी समण पार्टियां, हजारों की तादाद में हजारों पार्टियां हैं, वो लगातार हारती हैं, बार-बार हारती हैं और बहुत हारेंगी अभी और बुरी तरह हारेंगी। वो हारने के बाद में कुछ बातें लोगों से कहती हैं, वो बातें कॉमन हैं। वो सारी सारी राजनीतिक पार्टियां जो समणों की हैं वो क्या कहती हैं, ईवीएम का मुद्दा था। कुछ समण पार्टियां तो ईवीएम के विरोध में भी गई और उन्होंने ईवीएम में ही वोट डाला, फिर भी वो ईवीएम का मुद्दा बोलते हैं। कुछ कहते हैं कि हमको इस वर्ग ने वोट नहीं दिया, इस समुदाय ने वोट नहीं दिया, तो वो समण समाज के अपने ही समुदाय और वर्ग के ऊपर दोष आरोपित करते हैं।
कुछ कहते हैं कि जी पार्टी पॉलिटिक्स में, राजनीति में पैसा बहुत खर्च होता है, एक एक कैंडिडेट पे दो दो चार चार हज़ार रुपये कैश का भी खर्चा है, ऐसा भी खर्चा है, वैसा भी खर्चा है, तो हमारे लोगों के पास में खर्चा नहीं है, पैसा नहीं है, <clears throat> ये कारण है। यानी कि पैसा नहीं है उनके पास में, या समाज ने उनको सफिशिएंट पैसा नहीं दिया जो अरबों खरबों रुपया होता है, इसलिए वो हार गए। कुछ लोग कहते हैं जी कि ये जो लोग हैं इनको जबरदस्ती खड़ा किया गया, हमारे विरुद्ध में खड़ा किया, इस तरह की बातें हम बताते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जो उनके संगठन है उनमें शराब, तोड़ फोड़, टूट फूट हुई, ऐसी बातें बताते हैं। जो भीतरघात हुआ है उसकी बातें बताते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि लोगों ने हमें धोखा दिया, उन्होंने हमको वोट नहीं दी जबकि हमको उन्होंने प्रॉमिस किया। ये वो दोषारोपण करने वाले कॉमन सी बातें हैं जो सारे के सारे कहते हैं, और ये बार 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 आपसे कहेंगे, क्योंकि कोई भी जो राजनीतिक पार्टी है वो अपने ऊपर दोष क्यों लेगी? वो जितना दोष है वो सारा का सारा समण समाज के ऊपर डालेगी। समण समाज सारा पैसा देता है, समण समाज ने उनका झंडा उठाया, समण समाज ने उनकी वाहवाह की, समण समाज ने उनको सर पे बिठाया चढ़ाया, और समण समाज ने उनको व्यक्तिगत जो व्यक्तिवादी नेता है वो बनाया। समण समाज ने सारा काम किया। और जब समण समाज के ऊपर बात आती है तो दोष भी समण समाज का ही है। यानी कि जो पार्टी के जो प्रमुख हैं या जो नेता हैं या लीडर हैं, उनका कोई दोष नहीं है। वो बड़े मासूम हैं, बड़े निर्दोष हैं, वो कोई दोषी नहीं है। आपने वोट नहीं दिया, समुदाय ने वोट नहीं दिया, मशीन आ गई, बैलेट पेपर नहीं आया, पैसा नहीं था, कम दिया, सपोर्ट कम दिया, अलग अलग बट गए, अलग अलग खेमों में चले गए, अलग अलग पार्टियां बना ली, सारा दोष समण संघ का, समण समाज का हमारा दोष है, हम लोगों का दोष है, उनका कोई दोष नहीं है। ये बातें वो लगातार लगातार बोलेंगे और बताएंगे, और जो बातें वो नहीं बताते उन बातों को आप ध्यान से सुनो। वो कभी ये नहीं कहते कि हम चुनाव के डिक्लेयर होने से पहले, जब चुनाव की घोषणा होती है उससे पहले हजारों पार्टियों में टूटे हुए अलग अलग थे हम, और हम इकट्ठा नहीं हुए, हमने कोई गठबंधन नहीं किया, हम इतने अकलमंद नहीं थे, इतने जानकार नहीं थे। हालांकि हमको पता था कि हम इकट्ठे नहीं होंगे तो मारे जाएंगे, मगर फिर भी उम्मीद थी कि लोग हमें देंगे। हम लोगों को मजबूर कर रहे थे कि हमें दें, लोगों के वेलफेयर की चिंता नहीं थी। इसलिए चुनाव के डिक्लेयर से पहले वो हजारों टुकड़ों में टूटे हुए थे, हजारों पार्टियां थी समण की, समण समाज की, और चुनाव हारने के बाद भी हजारों पार्टियां हैं।
यानी ना तो पहले अकल आई, ना अभी अकल है और ना अभी अकल आने की उम्मीद है। अगर उन्हें अकल आने की उम्मीद होती तो सारे लोग ये कहते, हमारा दोष है कि हम इकट्ठे नहीं हुए, हमारा दोष है कि हमने एक गठबंधन नहीं बनाया, हमारा दोष है कि हम एक साथ नहीं आए। वो अपने दोष को नहीं माने, वो दोष आरोपण करेंगे समाज के ऊपर या करेंगे और जो पार्टियाँ हैं, प्रतिनिधि पार्टियाँ हैं, प्रतिद्वंदी पार्टियाँ हैं, उनके ऊपर करेंगे। यानी पार्टियों के ऊपर दोष करके परमानेंट दुश्मनी तो उनसे खिंची रहेगी लगातार लगातार, मगर वो इस बात को स्वीकार नहीं करते कि अगर वो इकट्ठे हो जाते, और वो कहते भी नहीं है और वो जिक्र भी नहीं करते कि इकट्ठे हो जाते, और कोई स्टेटमेंट या कोई वॉइस आपको आज तक नहीं मिली होगी कि जब हमारी समण समाज के लोगों ने हार के बाद में ये कहा होता कि अगर हम इकट्ठे हो जाते, ये शब्द नहीं कहा अगर हम सारे इकट्ठे हो जाते, ये ध्यान देना आप। इसलिए वो इकट्ठे होने की बात नहीं करते, वो ये बात करेंगे आपसे ताकि आप उनके हाथ से ना निकल जाओ। अब हमें और मेहनत करनी है और डट के करना है। हर व्यक्ति जो अपने आप को बुद्धिजीवी और प्रोफेसर और जो एनालिटिक्स बोलता है पॉलिटिक्स का, और जो पार्टियों के बड़े बड़े प्रवक्ता हैं, वो कहेंगे अब हमको और मेहनत करनी है, हमारे कार्यकर्ताओं को कमर कस लेनी चाहिए। अबे कितनी कमर कस पाओगे भाई, मर जाएगा, कमर में कुछ नहीं बचा, हड्डी बची है उसके में, सिर्फ रीढ़ की हड्डी, मांस तो सब नोच के खा गए, तो कितनी कमर कसेगा ये, भूखा पेट आदमी है, क्या मारोगे इसको, हत्या करोगे इसकी? अब हमको दिन रात काम पे करना है, तो कितने दिन से काम करवा रहे हो दिन रात दिन रात, अब अपने आप को सुधारो भाई, नहीं, सब अलग अलग काम करवा रहे हो कार्यकर्ताओं से, अब हमें दोबारा आना है। एक क्या कहेगा, एक कहेगा जो पहले वाले थे वो चले गए, अब हमारा मौका दो। तो क्या मौका मांग रहे हो सर, समाज के पास कहाँ मौका है, सारे मौके समाज के छिन गए, तुम कौन से मौके में घूम रहे हो? एक बार हमको आजमाओ, तो किस किस को आजमाए हम, तुम इकट्ठे हो जाओ, हमें आजमाने की जरूरत ही नहीं है। ये बातें कोई नहीं बोलेगा, क्योंकि गुलाम को कौन छोड़ना चाहता है, हम तो मानसिक गुलाम हैं। साहब Kanshiram ने जब पॉलिटिकल पार्टी बनाई तो साहब Kanshiram ने अपने ऊपर कोई लगाम नहीं रखी, वो पॉलिटिकल पार्टी के एक एकमात्र नेता थे, वो जो डिसीजन कर लें वो ठीक है। और साहब Kanshiram ने जो ये पॉलिटिकल पार्टी का जो तरीका सीखा है वो खुद नहीं ईजाद किया उन्होंने, वो उन्होंने उनसे सीखा है जिनसे वो लड़ रहे हैं, और जिनसे वो लड़ रहे हैं वो जो पार्टियाँ हैं वो कभी नहीं चाहती कि इकट्ठे हों, इसलिए वो अलग अलग होने का ढोंग करती हैं, मगर अंदर से सारी एक होती हैं। उन पार्टियों में प्रधान होता है जिसके ऊपर लगाम होती है, उन पार्टियों के जो नेता होते हैं उनके ऊपर कोई बैठा हुआ होता है, और जो बैठा हुआ होता है उसको संघ बोलते हैं।
मगर साहब Kanshiram जी के ऊपर कोई संघ नहीं था। इसलिए उनके जो बाद में लोग जिन्होंने भी पार्टियां बनाई, हजारों पार्टियां बनी हैं, उनके ऊपर कोई कहने वाला नहीं है। चार आदमी यहाँ आए और चार आदमियों ने यहाँ मरने जीने के ऊपर राजनीति की और उसके बाद पार्टी बना ली, उनके ऊपर कोई लगाम नहीं है। वो समाज का मत चाहते हैं, समाज से पैसा चाहते हैं, मगर समाज उनको निर्णय ना दे। समाज उनकी बात में ये ना कहे कि तुम क्या कर रहे हो, समाज उनसे ये ना कहे कि तुम अलग-अलग क्यों हो। ये जो दिक्कत है, ये दिक्कत पहले भी थी और अभी भी है और अभी सुधरे नहीं है। इस बात को कोई कहने को तैयार भी नहीं है। और जो हमारे लोग हैं उनको भटकाया जाता है कि आप चर्चा इस बात पे करो कि ये चीज नहीं थी, ऐसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ, वैसा नहीं हुआ। जबकि चर्चा इस बात पे करनी चाहिए कि तुम पहले भी अलग थे और अभी भी अलग हो। बस एक चर्चा, तुम पहले भी अलग थे और अभी भी अलग हो, पहले भी वही परिणाम आने वाले हैं, अभी भी आने वाले हैं। तुम्हारे ऊपर पहले भी कोई नहीं बैठा हुआ था और तुम्हारे ऊपर अभी भी कोई नहीं बैठा हुआ था। तुम समाज की शरण में आना ही नहीं चाहते, समाज को अपनी शरण में लाना चाहते हो, लोगों को अपनी शरण में लाना चाहते हो, लोगों को गुलाम बनाना चाहते हो, लोगों को डिक्टेट करते हो, लोगों को मजबूर करते हो कि वोट तो हमें डालेगा, इसलिए आपस में मिलते नहीं हो, इसलिए हम मारे जाते हैं। क्योंकि उनके ऊपर अगर समाज बैठा हुआ होता, संघ होता, लोगों का डिसीजन होता, लोगों का फैसला होता, तो लोग ये कहते कि ये कैंडिडेट खराब है, ये कैंडिडेट अच्छा है। फिर जिम्मेदारी लोगों की होती है और फिर हार का मुंह नहीं देखना पड़ता कभी जिंदगी में, क्योंकि जिनके पास संघ है वो कभी नहीं हार सकते और जिनके पास संघ नहीं है वो कभी नहीं जीत सकते, कभी नहीं जीत सकते। बाई चांस अगर जीतेंगे तो उनका कोई दूसरा संघ होगा, वो उनको इसलिए जिताएगा ताकि ये मुगालते में रहें, वो जीत नहीं सकते। अगर वो जीतेंगे तो उनके जीत में हाथ जो होगा वो विरोधी का होगा। ये बात ऐसे समझ में नहीं आती तो उसको ऐसे समझिए कि बाबा साहब Ambedkar ने यह कहा था कि सामाजिक अगर हमारा इकट्ठा होना ना होगा, सामाजिक क्रांति नहीं होगी, तो जो राजनीतिक क्रांति है उसका फायदा हमेशा उसको होगा जो हमारा प्रतिद्वंदी होगा। तो हमको तो राजनीतिक फायदा हो ही नहीं रहा। अगर हम कभी इक्का दुक्का जिताए जा जाते हैं या हम इक्का दुक्का कभी जीते जाते हैं तो औरों की मेहरबानी से, औरों की मर्जी से, औरों के लिए, अपने लिए नहीं जीतते। अगर अपने लिए जीतते होते तो सत्तर साल में सारे अधिकार नहीं गए होते। इसलिए संघ की आवश्यकता बढ़ जाती है, क्योंकि ये राजनीतिक पार्टियों के जो लोग हैं अभी ये क्या ड्रामा कर रहे हैं, अभी इनको लाशें चाहिए, अभी इनको एट्रोसिटीज चाहिए, अभी इनको प्रताड़ना चाहिए, अभी इनको कहीं मूछों के ऊपर लड़का मरता है तो वहां उनको जाकर अपना मसाला चाहिए। क्योंकि राजनीतिक जो लोग हैं उन्होंने इसको काम बनाया हुआ है, धंधा बनाया हुआ है। कैसे बनाया हुआ है? आप ध्यान देखोगे कि समण संघ के या समण समाज के या समण लोगों के जितने भी लोग हैं जो अपने आप को समण कहते हैं, जो राजनीति कर रहे हैं पहले से, क्योंकि समण तो सारे ही हैं, वो सारे के सारे जितने भी लोग हैं उनका कोई व्यवसाय नहीं है। वो कोई नौकरी नहीं करते, कोई ठेला नहीं लगाते, कोई रिक्शा नहीं खींचते, कोई दुकान नहीं लगाते, कहीं फैक्ट्री में काम करने नहीं जाते। उनके सबके घर हैं, परिवार हैं, बच्चे हैं।
तो वो काम तो करेंगे नहीं। और उनको एक मौका मिलता है जो उनके विरोधियों से मिलता है, जो उनके विरोधी उनको इंडायरेक्ट तरीके से पहुंचाते हैं। कार मिलती है, पैसा मिलता है, चंदा मिलता है, धंधा मिलता है, बैठने का, राजनीति में बैठने का पैसा मिलता है, राजनीति में खड़े होने का पैसा मिलता है, कैंपेन करने का पैसा मिलता है, कैंपेन नहीं करने का पैसा मिलता है, ये सारी चीजें चलती हैं, युद्ध है ये तो। तो वो जो लोग समण समाज के जो ये कहते हैं कि हम राजनीतिक पार्टियां बना के लड़ रहे हैं, उनको कोई और काम आता ही नहीं है। आप ध्यान दें इस बात को कि जितने भी लोग हैं उनको कोई काम नहीं आता। और अफसोस की बात तो यह है कि उनको राजनीति भी नहीं आती। जब कोई काम नहीं आता, और क्योंकि राजनीति की ट्रेनिंग कहाँ से लेंगे? उन लोगों से लेंगे जो राजनीति में उनके विरोधी हैं। तो विरोधी उनको राजनीति क्यों सिखाएगा? क्यों उनको समण संघ वाली, समण समाज वाली, बुद्ध वाली, डॉक्टर Ambedkar वाली राजनीति सिखाएगा? वो तो अपने तरीके से सिखाएगा, और उसके तरीके बहुत खर्चीले हैं, उसके तरीके बड़े अलग तरीके हैं। और कोई दुश्मन किसी को क्यों जितवाएगा, अपना दुश्मन क्यों बनवाएगा? इसलिए वो सारे के सारे लोग अब पांच साल, चार साल, छह साल, तीन साल या जब तक कहीं चुनाव नहीं आता है, वो लाशें ढूंढेंगे, वो एट्रोसिटीज ढूंढेंगे, किसी की मूछें कटी, किसी के बाल, किसी की पिटाई, वहां जाएंगे आएंगे, उस पर स्टेटमेंट देंगे, उस पर बातें करेंगे, पर एक होने की बात नहीं करेंगे। ये ध्यान देना आप। और वो एक होने के लिए अपने आप को सेक्रीफाइस और बलिदान करने के लिए हम नहीं कहेंगे। वो ये नहीं कहेंगे कि अगर तुम एक नहीं हो रहे हो तो हम छोड़ देते हैं भाई। भाई अगर 20 लोग राजनीति कर रहे हैं और उनमें से 19 लोग कह देते हैं भाई एक ही करेगा, चलो 19 छोड़ देते हैं तो भी हमारा काम बन जाता है। वो 19 नहीं छोड़ेंगे, वो 20 के 20 ये कहेंगे कि और 19 छोड़ रहे हैं, हम नहीं छोड़ेंगे। इसलिए 20 के 20 आपस में लड़ेंगे और हमें मरवाएंगे। और हमें मरवाएंगे क्या, हमें तो मरवा दिया, उनका किसी का नुकसान नहीं हुआ है। अभी वो फिर अपने काम में लग जाएंगे, चंदा धंधा, आना जाना, हाय हुआ। कुछ हमारे जो लोग हैं जो ये समझते हैं कि यही तरीका है, यही तरीका है जिससे क्रांति हो सकती है, यही तरीका है जिससे बदलाव हो सकता है, और कोई तरीका ही नहीं है, वो लोग उनका सपोर्ट करेंगे। और कई तो अकड़ के कहेंगे कि भाई किसी के मरे में ना जाए क्या, किसी के जिंदे में ना ना जाए जा। अरे भाई पहले अगर इकट्ठे हो जाओ, चुनाव से पहले इकट्ठे नहीं हुए, अगर अभी भी इकट्ठे हो जाओगे, ये मायूस चेहरे तो अभी भी ठीक हो जाएंगे। ये जो मायूसी छाई है, जीत से मायूसी नहीं आती, हार से मायूसी नहीं आती, जीत से चेहरे पर रौनक नहीं आती, मायूसी से चेहरे पर रौनक नहीं आती, उम्मीद से आती है। और उम्मीद होती है जब कुनबा इकट्ठा होता है और परिवार इकट्ठा होता है। अगर परिवार इकट्ठा होता है तो हारे हुए लोग भी जीत सकते हैं, और परिवार अगर इकट्ठा नहीं है तो जीते हुए लोग भी मायूस रह सकते हैं। इसलिए इकट्ठे होने में खुशी है, इस पे बात नहीं करेगा कोई, तो इस पे बात हम करेंगे, इस पे बात समण संघ करेगा, इस पे बात we the people करेंगे, और इस पे बात सारे लोग करेंगे। सारे लोग कहेंगे कि ये धंधा नहीं है भाई, ये राजनीति को धंधा मत बनाओ, अपने घर मत चलाओ। तुम्हारे घर चलाने की मजबूरी है, इसलिए तुम्हें राजनीति करनी ही करनी है, जबकि तुम्हें आती नहीं है। ये ठीक ऐसा हिसाब किताब है कि मोटरसाइकिल चलानी चलानी है, चाहे एक्सीडेंट हो जाए। अरे मरवा दिया भाई हमको तो।
इसलिए हर व्यक्ति को यह कहना चाहिए कि भाई इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओगे तो कहीं मौत पे जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि कोई मारा ही नहीं जाएगा। जो लोग इकट्ठे होते हैं उनका कुछ नहीं बिगड़ता। इस बात को समझो, इस बात को जानो, मगर वो जानेंगे नहीं, वो हमको मजबूर करेंगे। वो हमको कहेंगे हमको एक मौका दो, हमको एक अजमा के देखो। जो लोग बूढ़े हो गए हैं अब उनको विदायक हो जाना चाहिए, जो लोग बूढ़े होके हार गए उनको छोड़ जाना चाहिए। ये हमको आपस में उलझा के और हमको आपस में करेंगे, जबकि हमारा सिर्फ़ एक ही बात है, बूढ़ा हो या जवान हो, बच्चा हो या छोटा हो या मोटा हो, भाई इकट्ठे हो जाओ। इकट्ठे हो जाओगे तो हमारे पास आना। संघ day by day day by day बड़ा हो रहा है और संघ बहुत बड़ा हो रहा है। इतना बड़ा हो रहा है कि संघ के शरण में सबको आना पड़ेगा और जो संघ की शरण में नहीं आएगा वो मारा जाएगा। जिनको बचना है, जिनको ज़िंदा रहना है, जिनको बच्चों को बचाना है, वो संघ की शरण में आएँगे ही आएँगे। और संघ कोई मजबूरी का नाम नहीं है। जैसे ये पॉलिटिकल पार्टी है, मजबूरी में जाने जाना है, यहाँ कोई मजबूरी नहीं है। एक तो यहाँ चंदा नहीं है, संघ कभी किसी से कोई पैसा लेता नहीं है, पब्लिक से कभी पैसे लेगा भी नहीं। यहाँ के जो काम चलते हैं वो सेल्फ फाइनेंस पे हैं, अपना खर्चा खुद देना होता है। कोई अगर कार्यक्रम लगेगा उसमें पैसा खर्च होगा तो उसकी फ़ीस चली जाती है कि भाई इतना पैसा एक कार्यक्रम का एक बंदे का है, उसको देना ही देना पड़ेगा। कोई बंदा कहीं बाहर है, कोई कार्यक्रम है, उसमें उसकी इच्छा है, वो आना चाहे तो आए, वो नहीं आना चाहे तो नहीं आए, मगर आएगा तो अपना पैसा पूरा देगा, चाहे कितना ही खर्च हो। कोशिश ये की जाती है कि फ्री में कार्यक्रम लगे, फ्री की जगह मिले, नहीं मिल पाती, कई बार अच्छी जगह होती है, गर्मी में एसी वेसी का पैसा देना पड़ता है, सरकारी किराए हॉल वॉल के देने पड़ते हैं, खाने वाने का उनका कंपलसरी होता है, तो वो हम बियर कर लेते हैं, आपस में देते हैं। तो यहाँ आना जाना बड़ा आसान है, सब अपने अपने पैसे से आते जाते हैं। यहाँ के नियम कायदे बहुत अच्छे हैं और यहाँ जीवन में नेता पैदा नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ व्यक्तिवाद नहीं है। हम मनुस्मृति पर आधारित संघ नहीं चला रहे हैं, हम बुद्ध की जो स्मृति है उसके आधार पर मनु ये जो संघ है वो चला रहे हैं। क्योंकि मनुष्य ने जो सबसे पहला नियम और सबसे पहला संघ बनाया था वो बुद्ध की पद्धति पे आधारित, समता पे आधारित समण संघ है, वही ये ये चलता है। हमने इसको बनाया नहीं है, कोई इसको नहीं बना सकता। इसको बुद्ध से भी पहले जो लोग थे उन्होंने इसको बनाया है। हम तो सिर्फ़ इसमें एक एक पुर्जे हैं, मैं एक पुर्जा हूं, आप एक पुर्जा हो, हम सारे पुर्जे मिलकर इसको चला रहे हैं। सब अपना अपना काम कर रहे हैं, सब लगातार इसमें अपनी अपनी भागीदारी दे रहे हैं, जुड़ रहे हैं और जुड़ रहे हैं। पुर्जे जुड़ते जा रहे हैं, जहाज़ बनता जा रहा है, पुर्जे जुड़ते जा रहे हैं, जहाज़ बनता जा रहा है। जितने पुर्जे कल पुर्जे जुड़ते जाएँगे, जहाज़ उतना बड़ा बनता जाएगा। दो चार पुर्जे इसके खराब हो सकते हैं, जो किसी काम के ना हो या इसको नुकसान पहुंचाएँ, तो उनको ये जहाज़ ऐसा ऑटोमेटिक है कि अपने आप उनको निकाल देता है। जैसे समुद्र अपने अंदर से लाश को निकाल देता है, वैसे ही यहाँ डेड लोग हैं वो अपने आप चले जाते हैं, इसलिए कोई चिंता की बात भी नहीं।
यहाँ से कोई लेके कुछ भाग नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पैसा नहीं इकट्ठा करते तो इसका कहीं रजिस्ट्रेशन भी नहीं है। क्योंकि रजिस्ट्रेशन होगा तो कोई मालिक भी होगा, तो इसलिए कोई मालिक नहीं है तो रजिस्ट्रेशन भी किसका होगा? तो रजिस्ट्रेशन ना कभी हुआ है ना कभी होगा। तो यहाँ कोई बैंक बैंक का अकाउंट भी नहीं है। कोई छोटा मोटा काम होता है तो किसी भी व्यक्ति का कोई भी समण संघी अपना अकाउंट दे, दे देता है, वो काम उसमें खत्म हो जाता है, फिर कोई दूसरा अकाउंट, फिर तीसरा अकाउंट, हजारों अकाउंट है, सारे अकाउंट हमारे हैं, इसलिए कोई पर्सनल अकाउंट किसी का कहीं खुलता उलता नहीं। और ये राजनीति में कभी जाएगा नहीं, राजनीति में कभी भी नहीं जाएगा। जिसको जाना है राजनीति से बाहर जाए। राजनीति के लोग इसमें आना चाहें तो इसमें संघ के जितने लोग हैं वो देखें कि वो कैसे काम करेंगे, कैसे नहीं करेंगे, क्या नियम बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, मगर होगा समण संघी, या राजनीति नहीं हो सकती। राजनीति का व्यक्ति अगर समण संघी है तो वो आ सकता है, सिंपल मेंबर रह, रह सकता है, स्पोक बन सकता है, मगर उसकी राजनीतिक पार्टी का यहाँ कोई जिक्र नहीं। जिंदगी में कभी भी समण संघ राजनीतिक पार्टी में जाएगा नहीं। तो समण संघ में सारे के सारे नियम जितने भी होते हैं सब एक दूसरे के साथ में तय करते हैं, एक के साथ में बैठते हैं, एक के साथ में उठते हैं, या किसी एक की व्यक्ति की चलती नहीं। दस पांच लोग अगर यहाँ गुट बनाना चाहें तो बना लें, उनका गुट गुट धरा ही रह जाएगा, उनके गुट से यहाँ कुछ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दस पांच लोग समण संघ नहीं है। समण संघ तो हजारों लाख लोग हैं, दस पांच जो लोग हैं उनके पास कुछ है भी नहीं, ना यहाँ कोई पद है, ना पोस्ट है, ना पैसा है, ना लालच है, या कुछ नहीं है। इसलिए कोई व्यक्ति गुट बना के भी यहाँ करेगा क्या? बना के कुछ लोगों ने पहले देखा था, एक गुट बनाया छोटा सा, चले गए, उसके बाद उनका गुट खत्म हो गया, वो भी खत्म हो गए, बेचारे परेशान हो गए, ना घर के रहे ना समण संघ के रहे। ये सारी बातें यहाँ पहले भी आती जाती हैं। समण संघ में हर व्यक्ति को लाभ होना है। बहुत सारे प्रश्न आते हैं कि इसका उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य है सुख प्राप्त करना। और सुख कैसे प्राप्त होता है? सुख प्राप्त होता है जब आपके पास में वो सारे अधिकार जो एक मनुष्य के जीने के लिए होते हैं वो पूरे मिले और आप उनका पूरा इस्तेमाल कर सकें। और वो सारे अधिकार संविधान में दे रखे हैं, तो संविधान का पूरे अधिकार मिले, पूरा इस्तेमाल हो, तो उसके लिए आपको इकट्ठा होना पड़ेगा। इकट्ठे होके संविधान आपकी बात मान लेता है। तो कुछ लोगों के दिमाग में भरी हुई है बात, इकट्ठे होके क्या चुनाव के में जाएंगे, क्या एमएलए बनेंगे, क्या एमपी बनेंगे, तब जाके संविधान मिलेगा। इकट्ठे होने के बाद एमपी एमएलए बनने की आवश्यकता नहीं। जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं, एमपी एमएलए उनके अधिकार उनके घर पहुंचा देते हैं। एमपी एमएलए संविधान के नौकर हैं जिनको हम चुन के भेजते हैं। उनका काम है जो संविधान में अधिकार है उसको वो देखें और हम तक पहुंचाएं। पर लोग इकट्ठे नहीं होते, इसलिए एमपी एमएलए नौकर की बजाय मालिक बन जाते हैं। आते तो सेवक बन के हैं मगर मालिक बन जाते हैं, क्योंकि हम लोग पूछते नहीं उनसे, हम लोग उन पर दबाव नहीं डालते, हम लोग कभी उनसे कहते नहीं अरे भाई तू तो हमारा नौकर है, तो वो नौकर मालिक बन जाता है। बहुत घरों में ऐसा होता है जहां घर का नौकर मालिक बन जाता है। यहाँ पूरे सिस्टम में भी ऐसा ही चल रहा है। आप उनसे पूछना शुरू करोगे, उनको याद दिलाना शुरू करोगे, भाई आप तो सर्वेंट हो, आप तो नौ नौकर हो, आप तो सर्विस करने आए हो, आप तो प्रतिनिधि हो, आप इसके मालिक नहीं हो, आप टेम्परेरी हो, तो उनको समझ में आएगा, तब आपको पता चलेगा। इसलिए इकट्ठे हो जाते हैं तो बच जाते हैं। जैसे दो अप्रैल अट्ठारह को हम इकट्ठे हुए तो एक अधिकार हमारा बच गया, जैसे किसान, जो किसान है वो समण संघ में इकट्ठे हुए तो एक अधिकार बच गया। वैसे ही जैसे जैसे हम इकट्ठे होते जाएंगे वैसे वैसे बचते चले जाएंगे।
अगर हम इकट्ठे नहीं हुए तो जैसे जैसे सत्तर साल से हम मारे जा रहे हैं और जैसे हम रोज पिट रहे हैं, हमारे पिटने की स्पीड बढ़ जाएगी, हमारी सारी चीजें खत्म हो जाएंगी जो लगातार खत्म हो गई। जो पढ़े लिखे लोग हैं उनकी एजुकेशन खत्म हो जाएगी, क्योंकि एजुकेशन महंगी हो गई तो उनके बच्चे पढ़ नहीं पाएंगे, तो उनकी एजुकेशन चली जाएगी। जो नौकरी पेशा लोग हैं उनके दफ्तर बंद हो गए हैं, वो प्राइवेट हो गए हैं, उनकी नौकरी चली जाएंगी, चली जा चुकी हैं। जिनको नई नौकरी मिलनी है उनको मिलेंगी नहीं, क्योंकि दफ्तर बंद हो चुके हैं। और कुछ दफ्तर हैं भी तो उनमें डायरेक्ट एंट्री है, लेटरल एंट्री है। और अभी कुछ सुनने में आया है कि ऐसा ऑर्डर आया है कि जिसमें ये कहा गया है कि अगर रिजर्वेशन स्टेट देना चाहे तो दे और ना देना चाहे तो कोई बात नहीं। तो ऐसे एडवर्टाइजमेंट आने लगे हैं जिनमें रिजर्वेशन है नहीं, और बहुत सारी जो फिल है वो पहले हो जाती है, वैकेंसियाँ सारी सारी फिल हो जाती है। खेती किसानी मजदूरी हमारे पास है नहीं, इंडस्ट्री हमारे पास है नहीं, उसमें हम सिर्फ लेबर होते हैं। तो हम करेंगे क्या? और जब हम कुछ करेंगे नहीं तो हमारे बच्चे पढ़ेंगे क्या, हम रहेंगे कहाँ, खाएंगे क्या, पिएंगे क्या, जिएंगे कैसे, चलेंगे कैसे? और एक दिन ऐसा भी आ सकता है जब ये जो संविधान के अंदर एमपी एमएलए का जो रिजर्वेशन है ये भी खत्म हो जाए। हो सकता है एक ऑर्डिनेंस आने के बाद में, एक नियम बदलने के बाद में, वैसे भी इसको हर साल दस साल बढ़ाया जा सकता है, तो राजनीतिक जो एमपी एमएलए वो भी खत्म हो जाएंगे। तो आप और हम क्या करेंगे? इस करने की स्थिति से बचने के लिए एक ही तरीका है कि संविधान से जाके हम बोलें कि भाई संविधान हमारा अधिकार हमको दो, और जो पहला अधिकार नहीं मिला है उसको भी दो। तो संविधान से बोलने का एक तरीका है, संविधान से बात करने का एक तरीका है। संविधान में लिखा हुआ है कि आप we the people होके आइए, I the people होके मत आइए, मैं होके मत आइए, हम होके आइए। और हम होके जितने ज्यादा लोग आएंगे संविधान उनकी बात उतनी मान लेता है। ये संविधान का खास गुण है। बस उसी के लिए काम करना है कि हमको बहुत तेजी से इकट्ठा होना है। हम जितनी तेजी से इकट्ठे होंगे उतनी तेजी से हमारा संविधान फायदा देगा। तो हमको इकट्ठा कौन नहीं होने दे रहा है? हमको इकट्ठा नहीं होने दे रहे हैं हमारे ही जो लोग हैं जो संगठनों के नेता बने बैठे हैं, चाहे वो सामाजिक संगठन है, चाहे वो राजनीतिक संगठन है, चाहे वो राजनीतिक संगठन है, चाहे वो लड़कों के दल बल हैं, चाहे वो जो आर्थिक संगठन है वो है, चाहे सरकारी कर्मचारियों के संगठन। आप ध्यान से देखोगे और अच्छी तरह से जानोगे तो जैसे 6743 जातियां हमको अलग अलग करके रखी हैं, वैसे ही उनतीस लाख संगठन हमको अलग अलग करके रखे हुए हैं। और अगर ज्यादा दूर के उदाहरण में नहीं जाओगे तो अभी मैंने बताया था कि राजनीतिक दल ना पहले इकट्ठे हुए और ना भी इकट्ठे होने की बात कर रहे हैं। तो इसलिए जो लोग राजनीति के ऊपर भरोसा करते हैं वो ये बात समझ लें कि ये पहले भी हजारों टुकड़ों में टूटे हुए थे और ये अभी भी हजारों टुकड़ों में टूटे हुए हैं। जो परिणाम पहले आया था वही परिणाम अब आएगा, चाहे कुछ हो जाए, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए। और जितने भी राजनीतिक लोगों की स्टेटमेंट आ रही है, जो सवर्ण समाज के लोग हैं वो उल्लू बना रहे हैं, उल्लू।
और आपको अगर उल्लू बनना है तो आप उनकी स्टेटमेंट सुनिए, और अगर आपको उनको उल्लू बनाना है या उनका उल्लूपन सीधा करना है तो उनको पूछिए कि पहले क्यों नहीं मिले और अब क्या आफत है। हारने के बाद भी अकल नहीं आती। अरे मरते समय तो सबको अकल आती है कि मर रहे हैं हम, मर चुके हैं हम, अभी और कितना मरोगे, कितने जलील होगे, कितने कमीने आदमी हो, कितने बेशरम आदमी हो कि पूरा समाज मार दिया और इकट्ठा होने का सोच नहीं रहे, और इकट्ठा होने का कहीं जिक्र नहीं है, और इकट्ठे होने की कहीं आवाज नहीं है, और इकट्ठे होने की कहीं कोई एक आवाज नहीं है। और क्या आवाज है? समाज पर दोषारोपण है, इसने मदद नहीं दी, उसने वोट नहीं दिया, इसने नहीं दिया। अरे समाज ही सब कुछ दे रहा है, तुम क्या कमा के लाए, तुमने क्या फैक्ट्री खोल रखी है, तुम क्या नौकरी करते हो लाला की जो तुम्हें पैसा मिलता है? ये पैसा कहाँ से आता है, ये वोट कहाँ से आती है, ये गाड़ी कहाँ से आती है, ये पेट्रोल कहाँ से आती है? और फिर भी दोष हमारे ऊपर, और फिर भी दोषी हम ही, सब कुछ हम दें और फिर भी नालायक हम ही। तुम नालायक हो, इस बात में मत जाना कभी, कभी मत कहना कि तुमसे बड़ा कोई नालायक नहीं। और तुमने बाबा साहब के जो ऑर्गेनाइज होने का जो पूरा पूरा फार्मूला है वो मिट्टी में मिला मिला दिया और उसको हजारों टुकड़ों में तोड़ दिया। इतने बेशरम, इतने नालायक समण समाज के लोग हो तुम, और अभी भी तुम्हें समझ नहीं आती ये बात। उनको कैड़े शब्द में बोलना अगर जान बचानी है तो, और नहीं बचानी है तो जो वो कह रहे हैं उसको मानते रहना, उस पर चर्चा करते रहना, उसकी बातचीत करते रहना। जुड़ना है तो बोलना पड़ेगा, जीतना है तो कहना पड़ेगा जुड़ने के लिए। अगर बच्चों को बचाना है तो बताना पड़ेगा कि तुम्हारे अंदर क्या कमी है, क्योंकि जिद्द जुड़ने की है, जिद्द बचने की है, वरना किसी मोर्चे पर नहीं बच पाएंगे हम अगर हम जुड़ नहीं पाए और बच नहीं पाए। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saranam गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।